कि पुल स्टोरी में कुछ ऐसा मिल जाए जिसमें कुछ जीने का मौका मिल जाए तो वो स्टोरी का हिस्सा बुनना अपना सोबागी समझता हूँ और बाभु जी एक टिकट मंबई जिसा कि आपको टाइटल लगता है आज मंबई है हमारी यह जिस समय को दर्शाती है और जिस परिवेश को दर्शाती है आज बोते हैं चोटी चोटी चीजों में काउं में चोटे चोटे प्यार के मातिम से कभी बोते हैं इस्थितियों के मातिम से रोटी कप्रा और मकान की जरूरतों के मातिम से लेकिन सबने प्रेम चुपा होता है और सबने चुपी होती है कहीं एक जीने की ललक और सब के अंदर चाहें वो किसी भी परवेश की लोग हो जिस तो ए भी सीडी बोलते हैं ना कि लोर क्लास अपर क्लास अपर मिटल क्लास तो यह फिल्म जो है एक बेड़नी जिस तरीके से एक परमपरा है जिसने आज 2016 हम लोग बोलते हैं होल वर्ड बिकिम स्माल विलिज से देख पाएंगे कि 2016 में भी भारत कैसा है और कैसा दिखता है और कैसे जीता है यह उसको दिखाती है और इसने बद्धू का करेक्टर जो है उसके इर्दिद्धिर कहानी होंती है हम इश्वाल भाई मुश्काग भाई जितने भी हमारे को आसवार्टेस हैं हम सब नहीं प सबस्पोर्टिंग मुमिका में हैं और कोशिश की है कि आपको इस फिल्म पसंदा है और कि तो जब फिल्म आप देखेंगे तो नमबर देने का आपको पूरा दिखाए है एंडिसर थैंकि तो मच और अब आरी है नमस्कार दोस्तों सबसे थास बात है कि यह कि इसके जो पूडूसर है हमारे मुंदरा सहाफ और क्यूस बागू यह मुझे लगी नहीं यह पूडूसर है कि हम पूडूसर की फिल्म बना रहे हैं अपनी खुड की फिल्म बना रहे हैं कि लोगे जिस तरह के हमां के आलाद थे और जिस तरह से हमों इनों को रिसीप किया और जिस तरह महां रखा शूटिंग में मुझे बहुत अच्छा रगा करेक्टर को मां जीने की कोशिश की है और सबसे चिवाद जैसे कि अभी राजपाल में बताई दिया और ये फिल्म कर देखके आप कैम लगा है कि इसकी कहानी क्या है इस तरह से जर्मी एक लड़्ती की क्या हूता है और इसे र turtle की होता है और खास करकि वो फोथ जो इस रे को हैसां का ये बहुत ही बीटीफू एतो मैं मैं हुपने बढ마न कर सारी के साषब और सबसे खुशी की बाद मुझे जब मैंने वाटसेप पे मैसेज देगा कि इसका ट्रेडर लांच हो रहा तो मैं बयान नहीं कर सकता क्योंकि कि काफी आम सॉरी तुसे बड़ काफी लंबा अरसा हो गया हमने जब इसको शूट किया था वोबाल में तो बूल सकता है था और लेकिन हमेशा जहां भी कुछे बात करनी होती थी सिनिमा की या इंट्रुवी होता था या कहीं भी कुछ बात होती थी कि आप क्या क्या फिल्मे जाता हम बहुत सारी फिल्में करते हैं नाम तक बूल जाता है कि कौनसी फिल्म की है कौनसी नहीं खास करके बड़ी बड़ी फिल्में हमको याद आ दीगे बड़े बैनर की फिल्में और बड़े स्टार्स के साथ फिल्में तो वो फिल्मों हमने जादा जिकर किया लेकिन जब मैं शूटिंग कर रहा था तो पुझे बहुत ही मज़ाया था कि उसलिए क्रियर कहानी थी और बड़े अच्छे लोग थे इसके पूडूसर तो मेरी पूरी दौाइं है इस फिल्म के साथ यही काम ला करता हूं कि यह फिल्म और बड़ी खोशी की बात है कि फिल्म रिलीज होने जा रही है बाला भुश्कर होता है एक प्रूइसर एक फिल्म बनाता है इतनी महनद इतना पैसा लगता है और इसके अपात इतनी सारी ऐसे फिल्म है जो पर्ड़े का मुझ नहीं देख मुस्ताग भाई ने बड़ी अच्छी बात बोली है। मैं तहे दिल से इस बात का सपोर्ट करता हूगी जब पहले बार ये स्टूरी हमारे पास आई तो मैंने पूछा हम ये फिल्म क्यों बनाना चाहते हुआ आज कॉमर्शिल फिल्मों का इतना लैविश तरीके से फिल्मों साथ इन लोगों ने जिस इसत से हम कलाकारों को भूपाल में रख्था और जितने ऐसा लग रहा था कि इस हम लोग फिल्म की शूटिंग कर रहे थे और ऐसा लग रहा था कि जैसे फिल्म बजरंगी भाईजान बन रही हो और पूरा परिवार एक कलाकार के खाने से लेके प बढ़ते हुए देखा आके ऐसी इन पढ़ा है और मैं इसे चाहता हूं कि इस परंपरा को लाके देश के सामने रखना और क्या-क्या अंदर लड़कियां छेलती हैं और किस तरीके से वाहर अपने सपनों को पाने के लिए क्या-क्या अपनी दुर्दशा करवाती हैं उसको एक बहुत ही सिनिमेटिक लिए उसके साथ में एक इल्यूजन के साथ पेश करना ये हिम्मत का का है और मैं इस परिवार का सत में शुक्र भुजार हूं कि इस तरीके के अगर जो सोच रखने वाले लोग होंगे तो हंड़ेट परसेंट सिनेमा थी डायमेंशनल हम लोग बो इस परिवार को बनाने की की का पीड़ा उखा लेंगे पधाई के पात्र है एक बार भाई ने बुला कि बच्पन से हम देखते थे इंकी फिल्मत मुझे ऐसा लगा साला आज मुझे ऐसा अच्वा में बूड़ा हो गया लेकिन चिंता मत्कुरों हॉलिवूड कहता है कि 40 सा अब कर दो आफ्यान होता है तो अभी तौन अब इक बात में कहना चाहोगा यह जो आपका बच्मना ना यह जवानी बच्मने का जो दौर एक पतर ही का आपके बचा कि इसको दबा कर दिया है वो ढिखते ही नहीं आपके मारे अले सपेतने हुए हमाने होघ़ाए कि अज़ एक बाज़ो गातानिया अज़ से मैं आपको फॉलो दएक अपचारी किसी नारश है कैसे नाल सकत हो रहा है कि एक फिल्म की थी मैने जपनेया आया था होगे समर शाम बेनिगल जी की और सागर सिफास सुटे मिठीयों सची कहने के लिए पेड़नी उसमेडी काफी यैसे मिठीयों फिल्म का उफर मिला तो मुझे मैं उस फिल्दी सिद्मेड किया और मैं जाने कि उसकत तरभी आदा उस पर दिए तो पड़ी जिग्यासा जी कि कौन है क्या है तो इस फिल्म में तो बेड़नी के उपर नहीं है लेकिन ये फिल्म बेड़नी और उस माहौल के उपर है तो मुझे का लगता है कि यसे यूश भाई और इनके फादर जो हैं मैं एक बात बोलना चाहरा हूं कि हो सकता हिंक की त्र जैसे ही है कुछा जैसे ही लिए रहें कि इंके इनके डिल ना कहीं वी एक प्रकार की भी वह नहीं है पहुत इतने असाफ सच़ी की बीड़ना कि कि कमशली जैसे ही मैं क्योंकि मैं तो इससे गत्स नाम की आताब उसमीराश के उसमीरे उल्ट सब्स्क्राओ जो इसे तो बहुत काम दो है जो एसी तीलों पर फिरम बनाते हैं पहले कर पराने उसके बाद से और इपको इन दो जो एक पराने और हमारी सब्सक्राइब कि इतने सचे लोग है ये इल्कुल सही मांदारी तरीके से रिलीज करना चाहें तो आप लोगों में वह बहुत अच्छा इतर वोजिट्व सहयोग चाहिए क्योंकि गजरणी कि कुछ ऐसे बजरनी है जो गाओं पर चौटे शवरें नहीं हैं तो मैं जानता हूं लोगों को क्या खेलना बढ़ता है उंको किल्म हुल नहीं है तो इस बनाना बहुत एन जीन सब्सक्राइब और है और हैट्स आप रियू कि आप रिजर रहे हैं और रिप पूरी शुब कामना हैं और राजपा ले इसमें काम किया है कि एक लगड़की की कहानी है एक लगड़की की जीवन की यात्रा है और उस यात्रा में राकेश जी वाशाग वसीम भाई अब उसको क्या करूं अरे इसले गारण उटार गारद रूको नहीं हो अरे नाकियर गोमजदर पुच्चार नाय कि अजया हुआ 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 है पुच्चार नाय कि अजया हुआ है पुच्चार नाय कि अजया है अलग अलग संस्कृती है अलग अलग कल्चर है उसको कोई छूता है तो उसका भी एस्था होने बहुत मज़ा आता है तो यह बाबुजी एक टिकेट बंबई यह एक एक ऐसी विदा को आपके सामने दिखाती है जिसमें आप को होगे कि 2016 में भी हम जहां पे computerism जी रहे हैं बहाँ पे ये story बिलकुल आज की date की story आपको देखने मिलेगी कि इसी 2016 में हमारे भारत में ऐसे लोग भी जी रहे हैं ओके कहीं आपने भी कहा कि मैं film को support कर रहा हूँ film की lead अदाकारा वो पूरी film को लेके जा रहे हैं ये लड़की के वोपर इर्दगिर्द कहानी घूमती है और लड़की जो है इसका हिस्सा है और ये जो एक बेड़नी समाज को represent करती है तो हम लोग अपने अपने characters में इस विधा को support कर रहे हैं और उस लड़की को support कर रहे हैं अपने अपने चरित निवा रहे हैं इसमें आप अगर सोच रहे हों कि एक इस तरीके की film है जिसमें बोलते हैं कि रोमेंटिक फिल्म है या ये एक कॉमेडी फिल्म है ये एक बहुत अलग तरीके की बोलते हैं एक एक illusion है एक reality का illusion है जो आपको इस फिल्म के मादम से देखने को मिलेगा और आपको अच्छा लगेगा आप कुछ freshness देखने को मिलेगी आपने कहां कि रोमेंटिक फिल्म नहीं लब लेकिन जिस तरह के प्रोमो में जो हमने हैं सॉंग में देखा बड़ा रोमेंटिक है लब बेकिंग सीम भी होंगे उसके बारे पर कुछ जन्ना जाओंगा इसमें हम हमेशा उस सिनेमा का हिस्सा होते हैं जिसमें कुछ ऐसा इसमें कोई ये जो हमारा केरेक्टर भी है वो गाओं के उस जो बोलते हैं महले के जिसमें एक महले का आज गली-गली का जो प्यार देखने को शायद कभी-कभी मिलता है लेकिन आज भी गाओं में वो प्यार चलता है ये उसको रिप्रेज्टर बड़े छोटे लोग हैं ये और ये अपने तरीके से हीरोज को फालो करते हैं आपको अगर उनको किसे से प्यार भी हो जाए तो वो अपने आप में हीरो नहीं देखते हैं वो ये महसूस करते हैं हीरो ऐसा करता है इसलिए मुझे ऐसा करना चाहिए ये उस तरीके करते हैं आखरी सवाल आपसे 2016 खतम होने शुरुवात हो चुकी आदा साल विजूर्ट चुक्ता है और किन प्रजेक्ट पे आप ताम कर रहे हैं कितनी फिल्म हैं आपकी पाइप्लाइन अभी लगबग फिल्म हैं आप जो क्योंकि की इमेजिनेशन करते थे धीरे धीरे उस सिनेमा का हमें हिस्सा होने का सवभाग मिल रहा है और वो ही पिछले साल में कुछ लोग जब आप लोग पूछते थे कि फिल्मों में क्यों नहीं दिख रहे हैं जादा क्यों नहीं दिख रहे हैं, कम क्यों नहीं दिख रहे हैं, लेकिन चुकि एक अक्टर हर साल ग्रो करता है, हर साल हर डे एक लर्निंग डे होता है, अब जो जिसमें एक फायर फाइटर है, आरेस बीपी गॉड है, एक नाडा पांडे है, एक टचबूड है, तो इस तरी भाग मिला है हिस्सा होने के लिए तो मैं हुद खोश हूं बने बने एक फैंड ने कॉमेडी की तरह से देखा आपको एंजोई का एक अपने मेरी पतनी ओर वो देखी होगी आपने अंडे ट्रायल देखी होगी हम मनुरंजन करने वाले लोग हैं हमें कभी-कभी सीरियस मनुर करने का मौका मिलता है उसमें प्राउड फील करते हैं हम अपने आपको किसी एक लाइन में कभी नहीं बांधना चाहते हैं और जो लोग बांधने कोशी करते हैं हम उसको ब्रेक कर देते हैं कि इस फिल्म के बारे में यह कहुंगा कि एक बड़ा अच्छा प्रियास है और एक रियल समस्या जो हमारे देश में इसमें प्रचलित है प्रेवलेंट है उसके उपर यह फिल्म मनाई गई है कि किस तरह से लड़कियां छोटे शहरों से या तो खुद भागती है या उनको या बेचा जाता है उनको और वो किस तरह से तरह धन्दे में पड़ती है और कैसे एक्सप्लाइट होती हैं समाज के यह इस फिल्म का वो है और इसमें जो लोग इनको एक्स्प्लाइट करते हैं वो इनकी सहेत का भी जादा ख्याल नहीं करते हैं इनको जानबूर की तरह ठीड करते हैं बहुत सारी ध्यरों लड़कियां एक कमरे में बंद भर दी जाती हैं और उनसे काम करवाए जाता है तो उस महौल में बिमारियां भी पलती हैं तो मेरा रोल एक डॉक्टर का है जो यहां पर आता है और इनकी हल्प करता है बड़ा सत्किजम का डॉक्टर है लेकिन फिर एक पॉइंट पर एक लड़की के इसका दिल पसीशता है और क्यासी उसको सला देता है वो ठीक करता है उसको वहां से निकालता है ऐसा ही अच्छा रोल अच्छा काम कर रहे हैं तैकिसो मज़ी अच्छा